जो पिछले दोख हपतों में दाशत गल्दों के फिर से नपाक रादेगों हैं वो सामने आने शुरू हुए हमारे पंच और सरफंच दो जगा पर टार्डिट किये गए जे इस तरह के नपाक जो हरकतें जो बेगुना लोगों को नपसान पुचाने की उनकी जान लेने की इनकी है पाकस्तान की तरफ से जो उनके हैंडलर्स हैं वो इनको बार-बार पुच कर रहे हैं कि लोगों का नपसान करें कहीं गरनेड फैंका शिर्नगर में उस दिन गरनेड हुआ जिसमें दो लोग मारे गए एक बच्ची मारी गई उसमें देगना लोगों की जान लेने का सिलसला थम जाए बंध हो जाए इसलिए हमारी तरफ से जो काउंटर टरिस्ट अपरेशन हैं वो बराबर चल रहे हैं पिछले कुछ दिनों में कोई आदा दरजिन के करीब अपरेशन तामजाब अपरेशन जो हो चुके हैं कल रात का ओपरेशन भी जो है उसमें तीन दैश्ट गल्द मारेगे जे तीन दैश्ट गल्द जो हैं जे हमारे खुनमू के सरपंच शबीर अमन भट को मारा था इनोंने उसमें ये शामल थे उनकी हत्या में उससे पहले भी जो कुलगाम में वर्दात हुई वहां भी सरपंच की हत्या की उसमें सब लोग हमने पकड़ लिये हैं और उसके पीछे जो में दैश्ट गल्द उसको पैचान कर लीगी है उसका भी पीशा किया जा रहा है शोपिया में जो CRP के जवान को मारा उसमें भी पूरे का पूरा मॉडियूल टेरिस का पकड़ लिया गया है इसी तरीके से आर्मी के जवान की जो हत्या हुई बढ़गाम के अंदर चडूरा में उसमें भी जो लोग शामल थे उनको पकड़ लिया गया है और दैशत गर्द जो उसके पीछे उसकी पैचान होगी है उसका भी जल्द सफाया होगा इस तरह की उप्रेशन जारी रहेंगे ताके हमारे लोग आमन की फिजा में आमन के महौल में रह सकें और लोगों की जान का नकसान जो पाकस्तान के दैशत गर्द और पाकस्तान की एजन्सियों के शारे पर जहां के दैशत गर्द करते हैं उसको रोका जा सकें असर जो PRIs जिनको security नहीं है वो काफी गवराई हुए है तो उनके लिए security की क्या अरेजमेंट से हैं? कोई गवराट की ज़रूरत नहीं हर जगा पर security इंडूजल तोर पर फराद फराम करना मुम्किन नहीं होता है एरिया को secure करना, एरिया की security के अच्छे महौल को जो अच्छा महौल प्रादा करना उसके लिए सब जगा पर रहती है और जहाँ जहाँ पर security agencies और intergencies की report होती है, वहाँ पर security प्रोइड की जाती है सर नाजवान के लिए क्या message ये किस तरी किसे वो हर चीज में आगया जाहे किरकट होई चाहे और भी टूरिस्ट में किस तरी किसे आप लांच कर जोग स्कुमों को लिए नाजवानों के लिए आज इतनी opportunities हैं मैं जिकर कर रहा था अभी पिछले हथे हम लोगों ने पुलीस की तर्फ से शूना या समान का कारिकरम किया जहां की बच्ची ने पार्टी स्पेड किया इतना बेहतरीन टेलन्ट उनके अंदर हम लोगों ने पाया कि जहां की बच्ची समरीदी सिंग फरस्ट आई अपनी एज ग्रूप के अंदर जहां की और भी बच्चीयां गई थी उन्होंने भी बहुत अच्छा प्रफॉर्म किया इसी तरीके से जहां जिकर कर रहे थे कि कुछ एक बच्ची जिसके दोनों हाथ नहीं है वाजू नहीं है उसको आर्टिफिशल जो लिम्ज होते वो लगाए गए और अब बच्ची पैरालंफॉक्स की तियारी कर रही है इस तरह की बहुत सी मसाले जहां पर पहले है क्रिकेट में बहुत अच्छा जो लोग करने वाली उनकी मसाले हमारे क्मेंटेटर दे रहे दे तो मुझे लगता है कि नौजवान बच्चों के लिए बहुत सारे मौके हैं जिनका फैदा उठाना चाहिए और गलत रास्तों के उपर चलना नहीं चाहिए अगर को है तो उनको गलत रास्ता तरक करना चाहिए असराव मौहमद अमीन और फजांगर स्रोडी जो काफी सालों से अभी भी जो है यहां मतब एक्ट्व है पोलीस को अभी तक जो है उसके कोई भी इंपूट्स नहीं है क्या वज़ा है कि अजन्सी जो अभी तक फैल हो रही है जहां पर जो उसने पौदे नएं लगाए थे उनकी साक्तराशी काफी पहले हो चुकी है मगर वो खुद अभी तक जिन्दा है खुद बचा हुआ है मुझे लगता है कि ज्यादा वकत नहीं है हर किसी का वकत उपर वाला करता है मगर हमारी तरस से कोशिशें जा रही है